Hi guys, what's up and welcome back to Gravity Circle. क्या हालचाल मेरे प्यारे प्यारे बच्चों के? ग्रेट। चलिए, तो हम इन द प्रीवियस लेक्चर हम लोग जनरल organic chemistry पढ़ रहे थे Class 11th की, एंड मैंने आप लोगों को रिएक्शन एक organic chemistry में किस तरीके से काम करती है एक ओवरव्यू दे दिया था, सबस्ट्रेट सिखा दिया था। हाँ भाई, सबस्ट्रेट का मतलब है जो रिएक्शन में जो प्रोडक्ट में कार्बन प्रोड्यूस करता है, कार्बन प्रोवाइड करता है, वो आपका सबस्ट्रेट कहलाता है। उस पर एक अटैकिंग रिएजेंट आकर अटैक करता है, देन, um, एक इंटरमीडिएट बनता है, देन आपका finally product and by product बनता है। देन उसके बाद हमने डिसाइड किया था कि भैया जो, um, अटैकिंग रिएजेंट है, <coughs> बच्चे बोलोगे ठंड तो टी शर्ट में क्यों शूट कर रहे हो, जैकेट क्यों नहीं पहनते हो, ये बात भी सही है, ज़्यादा होशियारी नहीं दिखानी चाहिए इंसान को, ठीक है। तो जो आपका अटैकिंग <coughs> सॉरी जो आपका अटैकिंग रिएजेंट होता है और जो आपका सबस्ट्रेट होता है, इनके अंदर जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, क्योंकि हम लोग organic chemistry पढ़ रहे हैं, यूजुअली organic chemistry में हमको कोवेलेंट बॉन्ड से हमारा लफड़ा रहता है। तो जो आपका कोवेलेंट बॉन्ड होता है उसको ब्रेक करने की दो प्रोसेस सीखी थी, homolysis and heterolytic fission. Homolytic and heterolytic fission. Homolytic में क्या होता है, होमोलिटिक के अंदर क्या होता है कि जो आपका बॉन्ड होता है वो इक्वली टूटता है, यानी कि जो दो एटम्स के बीच में जो बॉन्ड होता है उसमें होमोलिटिक के अंदर एक एटम अपना इलेक्ट्रॉन दूसरा एटम अपना इलेक्ट्रॉन लेकर निकल लेता है। लेकिन हेट्रोलिटिक फिशन के अंदर क्या होता है, एक एटम दोनों इलेक्ट्रॉन ले जाता है और दूसरा एटम बेचारा अपना इलेक्ट्रॉन लूज करके कैटायन बन जाता है। वो मैं आपको पिछले वीडियो में सिखा दिया था। अब हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे हमारे organic chemistry के अंदर ही दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, that is nucleophile, nucleophile and electrophile. Nucleophile and electrophile, ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग यहाँ पर देखना स्टार्ट करेंगे, nucleophile and electrophile. Now what do you mean by nucleophile and electrophile? देखो मेरा बच्चा लोग, प्यारा बच्चा लोग, इसको आप अटैकिंग रिएजेंट समझो। भाई कल मैंने आपको जो पढ़ाया था यानी in the previous lecture homolysis and heterolysis, वो हमने पढ़ा था किस चीज के लिए कि भैया आपका जो सबस्ट्रेट है वो किस प्रकार से टूटेगा। इसको समवॉट आप अटैकिंग रिएजेंट समझ लो, इलेक्ट्रोफाइल एंड न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। अब इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, ध्यान से इस बात को समझना कि जो न्यूक्लियो होता है बेटा, nucleo word is use for nucleus, nucleo word is use for nucleus, अच्छा, न्यूक्लियस मतलब न्यूक्लियस पर कैसा चार्ज होता है हमेशा? पॉजिटिव चार्ज। तो न्यूक्लियस बोले तो पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। वहीं पर अगर आपके पास में इलेक्ट्रो नाम का ये वर्ड आता है, तो बेसिकली इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन, एंड इलेक्ट्रॉन का मतलब कैसा चार्ज होता है? Negative charge. एंड फाइल का मतलब वी ऑल नो, बहुत बेसिक सा वर्ड है, it is loving, loving. So overall what do you mean by a nucleophile? What do you mean by nucleophile? तो nucleophile का मतलब होता है ऐसी species, species that are nucleus loving. Nucleus बोले तो पॉजिटिव चार्ज, न्यूक्लियस बोले तो पॉजिटिव चार्ज लविंग। सिमिलरली अगर मैं आपसे बोलूं इलेक्ट्रोफाइल, तो इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? इलेक्ट्रोफाइल वो स्पीशीज होती है, electrophile are the species that are electron, that are electron, electron बोले तो नेगेटिव चार्ज लविंग। क्या चीज समझ में आ रही है? What are nucleus loving? Nucleophile. What are electron loving? Electrophile. Electrophile मतलब नेगेटिव चार्ज लविंग भी होता है, nucleophile मतलब पॉजिटिव चार्ज लविंग भी होता है। मुझे एक बात बताओ, nucleophile मतलब न्यूक्लियस लविंग यानी पॉजिटिव चार्ज पसंद करने वाले। तो पॉजिटिव चार्ज किसको पसंद होता है? जो खुद नेगेटिव होते हैं। भाई नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ जाएगा, अपोजिट अट्रैक्ट्स। तो हम लोग ध्यान रखेंगे that basically जो आपके न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं, nucleophiles are negatively charged, they are negatively charged. Similarly अगर आप इलेक्ट्रोफाइल की बात करेंगे तो electrophile are positively charged, they are positively charged. Reason, क्योंकि ये अगर पॉजिटिव होंगे, इलेक्ट्रोफाइल अगर पॉजिटिव होंगे तभी तो नेगेटिव के पास जाएँगे, और nucleophile अगर पॉजिटिव होंगे, नहीं, nucleophile अगर नेगेटिव होंगे तभी तो वो पॉजिटिव की तरफ जाएँगे। तो क्या ये पॉइंट क्लियर होता है? पहले इतना नोट करो, <clears throat> नोट करो भाई, आपको मैंने पूरी बेसिक बात ही बता दी। अब इसके अलावा इसके अंदर आपको कुछ भी सीखने की जरूरत नहीं है। क्लियर हो रही है बात? पक्की बात, श्योर शॉट, नोट कर लिया अच्छे तरीके से? चलिए ग्रेट। अब थोड़ा सा हम इसको प्रैक्टिकली एग्जाम्पल्स के साथ समझने की कोशिश करते हैं nucleophile and electrophile को, कि ये भाई साहब होते क्या हैं, ठीक से जरा सा समझने की हम लोग कोशिश करते हैं, ठीक है।
चलिए तो अब देखना मेरी बात समझना, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल आपके पास में OH नेगेटिव है, तो OH नेगेटिव का मतलब क्या है, ऑक्सीजन के पास में यहां पर तीन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। मतलब हुआ क्या होगा कि मान लीजिए NaOH नाम का आपके पास में एक कंपाउंड था, तो ये oxygen being more electronegative, oxygen की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सोडियम से ज्यादा है, जब इनका बॉन्ड टूटा होगा तो यहां पर कैसा क्लीवेज हुआ होगा, हेट्रोलिटिक। इनका क्लीवेज कैसा हुआ होगा, हेट्रोलिटिक क्लीवेज, उसकी वजह से Na पर आ गया होगा पॉजिटिव चार्ज और OH पर आ गया होगा नेगेटिव चार्ज। क्यों? क्योंकि इसके दो इलेक्ट्रॉन पेयर तो पहले से मौजूद थे, ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर पहले से मौजूद थे, और ये नया लोन पेयर क्यों आ गया, क्योंकि इसने ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर लिया। तो ये क्या बन गया तुम्हारा, नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज। अब ये किसकी तरफ जाएगा, ये न्यूक्लियस की तरफ जाएगा, तो ये बन गया तुम्हारा nucleophile. तो this is how you can make nucleophile, ठीक है। अच्छा अपन और देखते हैं, मान लीजिए आपके पास में है Cl, Cl नेगेटिव। अब सर Cl नेगेटिव कैसे आया होगा, तो फॉर एग्जांपल जैसे मान लो आपके पास में KCl है, KCl को आपने तोड़ा, अगेन कैसा क्लीवेज होगा, हेट्रोलिटिक क्लीवेज होगा, ये बन जाएगा K पॉजिटिव, ये इलेक्ट्रॉन अपने साथ लेकर निकल जाएगा, नेगेटिव चार्ज अक्वायर कर लेगा, क्योंकि क्लोरीन के पास में तो वैसे भी एक दो तीन चार पाँच छः और सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठवां वो शेयर कर लेता है। तो जब वो इसको तोड़ के जाएगा, बाहर निकलेगा, तो इसके पास में एक लोन पेयर एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। तो ये भी तुम्हारा क्या हो गया, nucleophile, न्यूक्लियस लविंग। क्या बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को? ठीक है। अच्छा ये चीज आप यहां पर भी देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपके पास में C H H H और यहां पर मान लीजिए आपके पास में OH है। अब अगर ये बॉन्ड टूटेगा तो ये बॉन्ड कैसा टूटेगा, हेट्रोलिटिकली, तो ये बन जाएगा तुम्हारा सी एच थ्री पॉजिटिव और यहां पर बाहर क्या निकल जाएगा तुम्हारा OH नेगेटिव। OH पर आप हमेशा दो लोन पेयर बनाना बनाना भूलें। तो इस तरीके से आपके पास में nucleophile जनरेट होंगे। ये सब क्या हो गए आपके nucleophile, यानी किसकी तरफ अटैक करेंगे, ये न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्ट करेंगे, ये न्यूक्लियस की तरफ अट्रैक्ट होंगे। क्या बात समझ में आ गई? तो मेरे ख्याल से आपको nucleophile जनरेट करना आ गया, nucleophile के बारे में आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। चलिए अब कौन कौन से nucleophile आपको याद रखने हैं, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूँ। एक आपको OH याद रखना है, एक आपको Cl याद रखना है, एक आपको Br नेगेटिव याद रखना है, फिर आपको एक O डाई नेगेटिव याद रखना है। और हम organic chemistry में क्या फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं? न्यूक्लियस लविंग, न्यूक्लियस को पसंद करने वाले। तो आप एक यहाँ पर ध्यान रखना, जितने भी एनायंस होते हैं आपके, जितने भी एनायंस होते हैं, all of them, all of them are nucleophile. Sir आपने ऐसा क्यों बोल दिया? क्योंकि बेटा एनायंस के ऊपर हमेशा कैसा चार्ज होता है? नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज तो न्यूक्लियस की तरफ हमेशा जाएगी, तो ये सारे nucleophile हो जाएंगे। अच्छा, तो क्या सर सिर्फ एनायंस होते हैं? नहीं, आपके पास में कुछ ऐसी न्यूट्रल स्पीशीज भी होती है, आपके पास में ऐसी न्यूट्रल स्पीशीज भी होती है जो nucleophile की तरह बिहेव करती है। कैसी? हमेशा ध्यान रखना, वो सारी स्पीशीज जो इलेक्ट्रॉन रिच होती है। इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज का मतलब सर आप क्या कहना चाहते हो? यानी जिनके पास में lone pair of electrons available हो, जिनके पास में lone pair of electrons available हो, जिनके पास में lone pair of electrons available हो। जैसे कौन कौन सी स्पीशीज? जैसे मान लीजिए वाटर, तो वाटर में आप देख रहे हैं कि आपके ऑक्सीजन के पास में लोन पेयर है। Then आप देख रहे हैं अमोनिया, अमोनिया के पास में आपके लोन पेयर अवेलेबल है। समझ रहे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों बात को? तो जिनके पास में lone pair of electrons available है वो भी आपके nucleophile की तरह बिहेव कर सकती है। कैसे? क्योंकि देखो जिनके पास में लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये चाहे तो लोन पेयर डोनेट कर सकते हैं। तो ये लोन पेयर डोनेट करने के लिए किसकी तरफ जाएंगे? पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज की तरफ। यानी अगर इनको कोई पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज दिख गई, अगर इनको कोई पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज दिख गई तो ये उसको लोन पेयर डोनेट करने पहुंच जाएंगे। अगर इनको कोई पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज दिख गई तो ये उसको लोन पेयर डोनेट करने पहुंच जाएंगे। जैसे आपने देखा भी होगा, मान लीजिए आपके पास में इन्वायरमेंट में प्रोटॉन आ गया और यहाँ पर आपके पास में अमोनिया अवेलेबल है, प्रोटॉन आ गया और आपके पास में यहाँ पर अमोनिया अवेलेबल है, तो आपको पता ही है ये अपना लोन पेयर इसको डोनेट कर देगा और ये कौन सा बॉन्ड बनेगा? ये कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बन जाएगा। यहाँ पर एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बना दिया जाएगा और अब ये स्पीशीज ओवरऑल क्या कहलाएगी? अब यहाँ से पॉजिटिव चार्ज हटके यहाँ लग जाएगा और ये बन जाएगा तुम्हारा अमोनियम आयन। ये बन गया तुम्हारा अमोनियम आयन। सो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर इस पॉजिटिवली चार्ज प्रोटॉन के साथ में शेयर कर लिया। तो नाइट्रोजन यहाँ पर क्या बन गया? नाइट्रोजन यहाँ पर बन गया nucleophile. क्यों? क्योंकि इसने पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज को, प्रोटॉन को अपना लोन पेयर डोनेट किया। तो अगर न्यूट्रल स्पीशीज है तो ये हमेशा इलेक्ट्रॉन रिच होनी चाहिए। क्या ये पॉइंट समझ में आ रहा है? क्या ये पॉइंट समझ में आ रहा है? तो दिस इज योर nucleophile. ठीक है, पक्का नोट कर लो इतना, फिर अपन इलेक्ट्रोफाइल की तरफ चलते हैं। ठीक है, पक्का। चलिए अच्छा और लिख लीजिए, C N negative cyano, C N negative हो गया तुम्हारा। देन तुम्हारा साइनो की जगह N C negative, isocyano group, isocyano group भी आपका हो सकता है क्या, nucleophile के अंदर। तो ये बहुत सारी स्पीशीज मैंने आपको बता दी। अब हमको सिर्फ आइडेंटिफाई करते आना चाहिए, वो मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराऊंगा अभी, तो आपको और चीज़ अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब अपन बात करते हैं इलेक्ट्रोफाइल की। फटाफट से इलेक्ट्रोफाइल को डिस्कस कर लेते हैं। तो व्हाट आर योर इलेक्ट्रोफाइल्स? तो भैया नाम से ही क्लियर हो रहा है, दे आर इलेक्ट्रॉन लविंग, यानी इनके खुद के ऊपर कैसा चार्ज होगा, इनके खुद के ऊपर कैसा चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज। तो जितने भी आपके पास में कैटायंस होते हैं, आपके पास में जितने भी कैटायंस होते हैं, they all are, they all are electrophiles. कैसे? जैसे देखो, अ, मान लीजिए आपका जो कार्बन है वो OH के साथ जुड़ा हुआ था, यहाँ पर सी एच थ्री था, यहाँ पर सी एच थ्री था और यहाँ पर सी एच थ्री था। अब यहाँ पर हेट्रोलिटिक क्लीवेज हुआ और ऑक्सीजन ने अपना लोन पेयर विड्रॉ करके अपने आप को OH नेगेटिव बनाकर बाहर भाग खड़ा हुआ। अब यहाँ पर क्या बन गया तुम्हारे पास में, कार्बन पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, ये बन गया सी एच थ्री, ये बन गया सी एच थ्री, ये बन गया सी एच थ्री, तो ये क्या बन गया तुम्हारा कार्बोकेटायन, एक टर्शरी टाइप का कार्बोकेटायन। तो ये क्या है आपका, ये बन गया आपका इलेक्ट्रोफाइल। क्यों? क्योंकि भैया इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत होगी। It will run towards negatively charged species, it will run towards negatively charged species. क्या बात समझ में आ गई? तो आपके पास में जितने भी, जैसे मान लीजिए ये हो गया, फिर मान लीजिए आपके पास में ये हो गया C H three C C H three H, ये तुम्हारा कार्बोकेटायन हो गया। फिर ये H C H H positive, ये तुम्हारा कार्बोकेटायन हो गया। फिर ये C H three C H H, ये तुम्हारा कार्बोकेटायन हो गया। ये सब तुम्हारे इलेक्ट्रोफाइल्स हैं, all of them are electrophiles, they all are suppose to be your electrophile. तो जितने भी कैटायंस दिखते हैं आप उनको इलेक्ट्रोफाइल बोल सकते हैं। अच्छा, दूसरा हमेशा ध्यान रखना, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज होती है, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज होती है कई बार वो भी इलेक्ट्रोफाइल के केसेस में आ जाती है। मतलब जिनके पास में less than eight electrons in their valence shell, जिनके वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन से कम होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज को भी आप लोग क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रोफाइल के अंदर रख सकते हो। कैसे? अम, जैसे मान लीजिए आपके पास में वो बी एफ थ्री होता है। अब आप देखो बी एफ थ्री के आउटर मोस्ट शेल में तो छह इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पाँच छः। तो भाई ये क्या करेगा, ये लोन पेयर एक्सेप्ट करेगा। लोन पेयर एक्सेप्ट कर रहा है, लोन पेयर क्या है, इलेक्ट्रॉन। तो ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच रहा है या खुद इलेक्ट्रॉन की तरफ जा रहा है, तो हुआ ना इलेक्ट्रोफाइल। तो इस तरीके से ये स्पीशीज क्या कहलाती है आपकी, हमेशा इलेक्ट्रोफाइल। ठीक है, तो यहां पर आप लोगों को मैं और कुछ एग्जाम्पल्स भी बताऊंगा।
पहले इतना नोट कर लिया, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा organic chemistry में और डिटेल में उतरते हैं। थोड़ा सा मैं आपको और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं। देखो ध्यान से समझना इस चीज को। जैसे मान लीजिए आपके पास में C double bond O H और H है, मान लीजिए आपके पास में एक अल्डिहाइड है, ठीक है। अब बेटा ये केस कब हो सकता है? ये केस तभी हो सकता है only when we have a double और we have a triple bond. दूसरा यहां पर क्या कंडीशन है? One atom should be very electronegative while other should be electropositive. तो क्या ये दोनों कंडीशन यहां पर अप्लाई हो रही है? जी हाँ सर, बिल्कुल अप्लाई हो रही है। Carbon is more electronegative, sorry oxygen is more electronegative, carbon come electronegative है। कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो लगभग लेस होती है हाइड्रोजन के बराबर, और ऑक्सीजन की तो बहुत होती है। और यहाँ पर आप देख सकते हो डबल बॉन्ड भी है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन क्या करेगा, इस डबल बॉन्ड को विड्रॉ कर लेगा, इस डबल बॉन्ड को तोड़ के अपने पास खींच लेगा। इस वजह से क्या होगा, इस वजह से आप देखेंगे कि इनके बीच में एक सिंगल बॉन्ड रह गया। ऑक्सीजन के पास में दो लोन पेयर तो पहले से मौजूद थे, ये जब इसने अपनी ओर खींचा तो ये लोन पेयर एक्स्ट्रा यहां पर आ गया। इसका मतलब है कि कार्बन पर आ गया, ऑक्सीजन पर आ गया नेगेटिव चार्ज। क्यों नेगेटिव चार्ज आ गया? क्योंकि ऑक्सीजन ने ये इलेक्ट्रॉन तो अपने पास रखा, यानी खुद का इलेक्ट्रॉन तो इसने खुद के पास रखा, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन जो कार्बन का था इसने वो भी खींच के अपने पास कर लिया, चोरी का माल, इसलिए नेगेटिव चार्ज आ गया। अब कार्बन का इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन ने छीन लिया तो ये गरीब हो गया, तो इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, तो ये बन गया तुम्हारा कैटायन। अब यहां पर आप देख सकते हो कि ये जो आपका कार्बन है इट बिकम्स इलेक्ट्रोफाइल, ये क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रोफाइल। मतलब अब ये ऐसी स्पीशीज की तरफ भागेगा, अब ये ऐसी स्पीशीज की तरफ भागेगा जिस पर क्या लगेगा, नेगेटिव चार्ज, जिसके पास में क्या होगा, नेगेटिव चार्ज, तो ये उसकी तरफ भागेगा क्योंकि ये क्या बन गया, इलेक्ट्रोफाइल। क्या बात समझ में आ गई? क्या इसके अंदर किसी भी तरीके का कोई डाउट? पक्का? श्योर? बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। अच्छा, और अच्छा आप बोल सकते हो कि सर ये nucleophile है क्या? हाँ ये nucleophile है, ये पॉजिटिव चार्ज की तरफ दौड़ेगा। तो अब यहां पर आप देखो एक ही मॉलिक्यूल में दोनों हिस्से आ गए, ये nucleophile बन गया, ये इलेक्ट्रोफाइल बन गया, ठीक है ना। अच्छा ये एग्जाम्पल नोट करा, और एक एग्जाम्पल कराऊं इससे मिलता जुलता, वेरी गुड, शाबाश। चलिए और एक एग्जाम्पल मैं आपको करवाता हूं। चलिए अब आप मुझे खुद बताइएगा जो मैंने आपको रूल सिखाया कि क्या इस रूल के हिसाब से क्या ये वाला मॉलिक्यूल ये हरकत कर सकता है? पहला क्या चेक करोगे कि डबल बॉन्ड है? हाँ सर डबल बॉन्ड है। दूसरा क्या चेक करोगे कि एक एटम वेरी इलेक्ट्रोनेगेटिव, दूसरा एटम वेरी इलेक्ट्रोपॉजिटिव। अच्छा ये दोनों एटम कौन से होने चाहिए? ये कौन से होने चाहिए? दैट हैव डबल बॉन्ड, यानी जिनके बीच में डबल बॉन्ड हो, that have double bond in between. हम वो दो एटम की बात करेंगे, मतलब हम यहाँ पर ये नहीं देखेंगे, ये बी एन का मतलब बेटा बिटवीन, दिस इज बिटवीन। हम ये हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन की बात नहीं करेंगे, हम इस कार्बन की और इस ऑक्सीजन की बात करेंगे, क्योंकि इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड है। और अब देखेंगे कि ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव है, तो यहाँ पर भी यही हरकत करेगा। ये जो इनका इलेक्ट्रॉन पेयर है ये ऑक्सीजन इसको विड्रॉ कर लेगा। भाई एक इलेक्ट्रॉन पेयर तो इनके पास में पहले से मौजूद है। तो अब क्या होगा? अब होगा R C O O H, एक दो तीन चार, और ये दो इलेक्ट्रॉन इसने और खींच लिए। यहाँ आ गया नेगेटिव चार्ज, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन जो कार्बन का था ये इसने खींच के अपने पास में रख लिया, तो कार्बन का नुकसान हो गया, इसलिए इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज। तो ये कार्बन क्या बन गया वापस से? इलेक्ट्रोफाइल। क्या बात समझ में आ रही है? अब आप बना पाओगे इलेक्ट्रोफाइल, और ये ऑक्सीजन क्या बन गया? Nucleophile. अब आपको समझ में आ रही है चीज? पक्की बात, श्योर शॉट। चलिए और एक एग्जाम्पल बनाकर देखते हैं। मतलब आपके कार्बोक्सिलिक एसिड, आपका अल्डिहाइड, चलिए कीटोन बनाकर देखते हैं। R C double bond O R dash, क्या ये कर पाएगा? अरे बिल्कुल कर पाएगा सर, अब तो बोलने की जरूरत ही नहीं है। अब तो ये आर, ये सी, ये आर डैश, ये सिंगल बॉन्ड ओ, यहाँ पर आ गया नेगेटिव चार्ज, तीन लोन पेयर, यहाँ पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, ये बन गया तुम्हारा इलेक्ट्रोफाइल। तो भैया ये जितने भी आपके कंपाउंड्स होते हैं ये सब क्या हो जाएंगे आपके इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। और ऊपर वाला ऑक्सीजन बन सकता है nucleophile. क्लियर? कोई परेशानी इसके अंदर किसी भी तरीके की? ध्यान से देख लो, ठीक है, पक्की बात। चलिए अब इलेक्ट्रोफाइल को पकड़ने का एक तरीका और है। इलेक्ट्रोफाइल को पकड़ने का तरीका एक और होता है, और वो तरीका क्या होता है? तीसरा तरीका, when a neutral molecule, when a neutral molecule have single bond between two atoms having Huge difference in electronegativity. मतलब यहाँ पर क्या होगा, एक मॉलिक्यूल तो न्यूट्रल रहेगा, उस पर ना तो पॉजिटिव चार्ज दिखेगा ना तो नेगेटिव चार्ज दिखेगा, लेकिन वो दो एटम्स के बीच में जमीन आसमान का फर्क होगा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपके पास में कार्बन है, यहाँ पर आपके पास में फ्लोरीन है, यहाँ पर आपके पास में हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है। अब आप लोग जानते हो कार्बन हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो लगभग सेम होती है, लेकिन फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है। Fluorine is very electronegative and जो आपका कार्बन होता है इज़ वेरी लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो आप लोग सब जानते हो ना पोलैरिटी, मैंने आपको केमिकल बॉन्डिंग नाम के चैप्टर में पोलैरिटी सिखाई थी कि जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जो इलेक्ट्रॉन शेयर करा हुआ है उसको ये खींच के अपनी ओर ले आता है, पूरी तरीके से नहीं बट हल्का सा खींच के अपनी ओर ले आता है। मतलब ये जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, this bond becomes polar covalent bond. ये बॉन्ड कैसा बन जाता है? ये बन जाता है पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। मतलब कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ने अपने इलेक्ट्रॉन को तो अपनी ओर खींच ही लिया, ये लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के इलेक्ट्रॉन को भी खींच के अपनी ओर ले आया। मतलब अभी आपको स्थिति कुछ ऐसी दिखेगी, ये खींच के इसको अपनी ओर ले आया, थोड़ा सा इसको बीच में बनाते हैं, ये इधर ले आया खींच के अपनी ओर, ठीक है, और ये ऐसा हो गया। तो अब ये थोड़ा अंडे जैसा शेप हो जाएगा इसका, ये थोड़ा अंडा नुमा शेप हो जाएगा, ओवल शेप हो जाएगा, और ये मस्त गोल गोल रहेगा। तो क्या हुआ, जो बॉन्ड पहले दोनों के बीच में बराबर शेयर्ड था, मतलब जो बॉन्ड अगर आप देखेंगे तो 50% कार्बन की तरफ, 50% फ्लोरीन की तरफ था, अब वो शायद 80% या 90% फ्लोरीन की तरफ आ गया और 10% कार्बन की तरफ रहा। तो क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन को, जो कि इलेक्ट्रॉन कार्बन का था, फ्लोरीन ने अपनी ओर खींच लिया। क्या पूरी तरीके से खींच लिया? नहीं, हल्का सा अपनी ओर खींचा। इसको आप ऐसे समझो कि अपनी जुड़वा टू मूवी वरुण धवन वाली, उसमें एक राजा भाई था और एक प्रेम था, ठीक है। इनके बाप ने, मतलब इनके पिताजी ने इन दोनों भाइयों को एक एक हजार स्क्वायर फीट की जमीन दान में दे दी। बोला कि आज से एक हजार स्क्वायर फीट जमीन तेरी और एक हजार स्क्वायर फीट जमीन प्रेम तेरी। लेकिन हम लोग जानते हैं कि हमारा राजा कमीना था, थोड़ा सा तेज चलता था। तो जब उसने जमीन का बंटवारा चालू करा तो उसने प्रेम को डराया और प्रेम की जमीन पर थोड़ा सा कब्जा कर लिया।
अब प्रेम को 1000 स्क्वायर फीट ना मिलते हुए 700 स्क्वायर फीट मिली और हमारे राजा को 1300 स्क्वायर फीट मिली। तो क्या लोग बोलेंगे कि राजा ने प्रेम की जमीन पर कब्जा किया? हम बोलेंगे हाँ किया, लेकिन क्या पूरा कब्जा कर लिया? ना, हल्का सा, हल्का सा उसकी जमीन पर आ गया। ठीक उसी तरह यहां पर भी होगा। ये भाई प्रेम है जो कि थोड़ा सीधा है, ये भाई राजा है जो थोड़ा तेज है। तो ये क्या करेगा, ये इसके भाई के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर थोड़ा सा खिसका लेगा, हल्का सा अपनी ओर ले लेगा। इसलिए इस पर कंप्लीट नेगेटिव चार्ज आना गलत बात है। कंप्लीट माइनस वन चार्ज कब आएगा? जब ये कार्बन के इलेक्ट्रॉन को पूरा अपनी ओर खींच ले। लेकिन क्या पूरा अपनी ओर खींच रहा है? नहीं। तो क्या माइनस वन चार्ज लगाना सही होगा? नहीं। तो यहां पर हम क्या लगाएंगे? Partial negative charge, delta negative. This partial negative, partial negative charge, इस पर क्या आ जाएगा? Partial negative charge. Now what do you mean by partial negative? इसको मैं पार्शियल नेगेटिव क्यों बोल रहा हूं? पार्शियल नेगेटिव का मतलब आप ऐसा लिख सकते हैं less than minus one, minus one से छोटा है ना, माइनस जीरो पॉइंट नाइन मान लो, minus zero point eight, minus zero point six, minus zero point five, minus zero point seven, ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन वन से छोटा है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को पूरी तरीके से अपनी ओर नहीं खींच रहा है। पर भैया नेगेटिव चार्ज तो आ रहा है, तो इस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जितना नेगेटिव इस पे उतना पॉजिटिव इस पे। अब अगर इस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ गया तो भी तो ये इलेक्ट्रोफाइल बन गया ना, तब भी इसको इलेक्ट्रॉन पसंद होंगे। भाई अगर हल्का सा भी किसी पर पॉजिटिव चार्ज होता है, अगर माइनस जीरो पॉइंट वन चार्ज इस पर आ जाए और इस पर अगर प्लस जीरो पॉइंट वन चार्ज आ जाए तो भी ये इलेक्ट्रोफाइल कहलाएगा। पार्शियल इलेक्ट्रोफाइल होगा लेकिन इलेक्ट्रोफाइल होगा। तो हमेशा ध्यान रखना इस तरीके के मॉलिक्यूल, मतलब आप बोल सकते हो कि जो पोलर मॉलिक्यूल्स हैं, जो पोलर मॉलिक्यूल्स हैं, उन पोलर मॉलिक्यूल्स में जो पार्शियली इलेक्ट्रोपॉजिटिव चार्ज एक्वायर करेगा वो इलेक्ट्रोफाइल कहलाएगा। ठीक है, तो देखो बेटा ये मैंने आपको बहुत बेसिक बात बताई है, ये Class 12th में आपकी पूरी लाइफ यही चीज झंड करने वाली है, तो थोड़ा सा इस चीज को समझ लेना। चलो अब मैं आपको एक क्वेश्चन कराता हूं एनसीईआरटी का, ताकि आप खुद ही अपने हिसाब से इस बात को समझ सको कि हाँ भैया इलेक्ट्रोफाइल आया मुझे समझ में कि नहीं आया। चलिए एक बार मेरे साथ में रिवाइज कर लो फटाफट से। Nucleophile क्या होते हैं? Nucleus loving, positive charge loving, खुद पर कैसा चार्ज? नेगेटिव। तो कितने होंगे? सारे एनायन, जिनके पास में एनायन है। Nucleophile कौन कौन से हो सकते हैं? जो एनायनिक हो, जिन पर खुद पर नेगेटिव चार्ज हो, या जिनके पास में लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो। इलेक्ट्रोफाइल कौन हो सकते हैं? तुम्हारे सारे कैटायंस, तुम्हारे सामने जितने भी लोन पेयर एक्सेप्टर हो, जो लोन पेयर को एक्सेप्ट कर सकें, ये लोन पेयर डोनर होते हैं। और तीसरा क्या सिखाया? तीसरा क्या सिखाया मैंने?
Atom with less electronegativity in a molecule where other atom is electronegative. ठीक है, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, रिवीजन क्लियर हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, तो इसको मिटाते हैं और एनसीईआरटी की बुक ही उठाते हैं। पहले हमारी गीता बाइबल कुरान को सॉल्व करें, फिर चले दूसरी चीज़ की तरफ। भैया तभी तो मज़ा आएगा, ये तो कहाँ से मज़ा आएगा। ठीक है, चलो आपको इसमें से बताना है मुझे कि इलेक्ट्रोफाइल कौन कौन से हैं और nucleophile कौन कौन से हैं। मेरे सवाल को पहले ख़त्म हो जाने देना, उसके बाद जवाब देना। पता चला तुम, मैं लिखते जा रहा हूँ, तुम जवाब लिखते जा रहे हो, तो मेरी तो पोपट हो जाएगी। मेरे को लगेगा कि अरे यार मेरे बच्चों को तो सब समझ में आ गया, मेरी इज्जत ही नहीं कर रहे हैं। <laughs> नहीं नहीं, अरे बच्चा लोग, अरे यार, अरे मेरे गुलगुलो लिखो फटाफट बच्चों, ए मेरे बच्चों लिखो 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 बेटा, कोई दिक्कत नहीं है ना, फटाफट आंसर निकालो, कोई जल्दी वाली बात नहीं है। जिसको आ रहा है वो फटाफट आंसर लिखे, जिसको नहीं आ रहा है वो थोड़ा सोचे। अच्छा, अब इस क्वेश्चन में आपको सिर्फ इलेक्ट्रोफाइल सेंटर पता करना है। आपको फोकस किस पर क्या करना है कि इसमें इलेक्ट्रोफाइल का सेंटर कौन है। मेरे ख्याल से मेरे बकूड़े मेरे को बहुत अच्छे तरीके से बता देंगे, मेरे बकूड़ों को सब आता है, मेरे प्यारे प्यारे गुलगुलों को सब आता है, दे नो एवरीथिंग, वो मुझे ज़रूर बताएंगे इनका जवाब। चलिए, identify and try to solve the question, question and answer. फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करो। चलिए, क्योंकि इस पर नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज की तरफ जाएगा, तो ये तुम्हारा nucleophile है। इस पर पॉजिटिव चार्ज है तो ये नेगेटिव की तरफ जाएगा, तो ये तुम्हारा इलेक्ट्रोफाइल है। इस पर भी पॉजिटिव चार्ज है तो ये न्यूक्लियस की तरफ तो जाएगा नहीं, इलेक्ट्रॉन की तरफ ही जाएगा, तो ये तुम्हारा इलेक्ट्रोफाइल है। इस पर नेगेटिव चार्ज है तो ये तुम्हारा nucleophile है। इस पर पॉजिटिव चार्ज है ये, तो ये भी इलेक्ट्रोफाइल है। इस पर नेगेटिव चार्ज है तो ये nucleophile है। अब बचा सवाल इसका, तो आप लोग सब जानते हो कि बोरॉन के आउटर मोस्ट शेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है, मतलब ये लोन पेयर एक्सेप्टर है।
लोन पेयर एक्सेप्टर मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर, मतलब ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, मतलब ये इलेक्ट्रॉन को पसंद करता है, मतलब ये इलेक्ट्रोफाइल है। वहीं पर आप देखो तुम्हारे नाइट्रोजन के पास में लोन पेयर है, मतलब ये लोन पेयर डोनर है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन देता है। तो ये इलेक्ट्रॉन किसको देगा? जिसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत होगी। इलेक्ट्रॉन की जरूरत किसको होती है? पॉजिटिव चार्ज स्पीशीज को, यानी न्यूक्लियस को। तो ये तुम्हारा न्यूक्लियोफाइल बन गया। अरे यार सर ये तो हलवा था। ही रिंकी के पापा ही ही हंस दे ले। करो करो करो, नोट करो और उधर वाले सॉल्व करने की कोशिश करो फटाफट से। ये तीन सॉल्व करने की कोशिश करो, ये मैं मिटा रहा हूँ, नोट करो। चलो इनमें इलेक्ट्रोफाइल का सेंटर ढूंढना है। पहले वाले में ढूंढते हैं इलेक्ट्रोफाइल का centre, C H double bond O C H three. कौन सा रूल लगाओगे? दो एटम जिनमें डबल बॉन्ड है, एक ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एक कम इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इस पाई बॉन्ड को खींच के अपनी ओर ले जाएगा, तो इस वजह से यहां पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और यहां पर आ जाएगा एक पॉजिटिव चार्ज। तो इलेक्ट्रोफाइल सेंटर यानी इलेक्ट्रॉन्स को लव करने वाला, इलेक्ट्रॉन की तरफ भागने वाला सेंटर कौन बन गया? Carbon. So therefore carbon is your electrophile centre, यानी कि ये वो एटम रहेगा जो इस पूरे स्पीशीज को, इस पूरे मॉलिक्यूल को इलेक्ट्रॉन की तरफ लेकर दौड़ेगा। <clears throat> चलो इधर ढूंढते हैं, C H three C triple bond N. बच्चा लोग जानते हो ना आप लोग ये बात को, आप लोग जानते हो ना ये चीज को कि कार्बन और नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड रहता है। अब यहाँ पर nitrogen is more electronegative, carbon is less electronegative. भाई दुनिया के तीन यूनिवर्सल भिकमंगे कौन है? फोन। ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इनके पास में जितने इलेक्ट्रॉन हो इनको कम पड़ते हैं, इलेक्ट्रॉन खींचते ही रहते हैं ये, तो ये इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, तो ये हो जाएगा सी एच थ्री, कार्बन पर आ जाएगा positive charge, double bond, nitrogen के पास में एक लोन पेयर तो पहले से था, अब दो लोन पेयर हो गए, नेगेटिव चार्ज, तो ये बन गया तुम्हारा इलेक्ट्रोफाइल सेंटर। इलेक्ट्रोफाइल सेंटर बन गया आपका कौन? कार्बन। यहां पर देखते हैं C H three iodine. यहां पर कौन सा केस लगाएंगे? यहां पर तो सारे सिंगल बॉन्ड है, तो यहां पर देखेंगे कि जिन दो एटम्स में सिंगल बॉन्ड है क्या उनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फर्क है? तो यहाँ पर कार्बन और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो सेम होती है, कार्बन और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी प्यारा बच्चा लोग सेम होती है, लेकिन आयोडीन इस हल्का सा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, थोड़ा सा ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और कार्बन थोड़ा सा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। इसलिए क्या करेगा, यहाँ पर पोलैरिटी आ जाएगी, मतलब ये बॉन्ड कौन सा बन जाएगा, पोलर बॉन्ड। और मैंने आपको बताया ही है, जब कभी भी पोलर बॉन्ड बनता है, <clears throat> जब कभी भी यहाँ पर आपको पोलैरिटी देखने को मिलती है, तो जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेता है, इसलिए इस पर पार्शियल नेगेटिव आ जाता है और कार्बन पर पार्शियल पॉजिटिव आ जाता है। तो जिस पर पॉजिटिव चार्ज भले ही पार्शियल हो <clears throat> वो बन जाएगा तुम्हारा electrophile का सेंटर। तो यहाँ पर तीनों केसेस में carbon is your electrophile centre. ठीक है, और कोई सवाल है क्या भाई आप लोगों का? नहीं, इनकी <clears throat> जो ताकत थी वो खत्म हो गई। चलिए एक क्वेश्चन और करेंगे, एक क्वेश्चन और करेंगे। अब आपको यहां पर पिछले लेक्चर जो मेरा था जिसमें मैंने आपको होमोलेसिस और हेट्रोलेसिस सिखाया था, होमोलेटिक एंड हेट्रोलेटिक फिशन सिखाया था, उसमें मैंने आपको वो कर्व्ड एरो निकालना सिखाया था कि अगर मैंने एक एरो ऐसा बनाया है तो इसका मतलब क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर है, मतलब जो बॉन्ड है, ये पूरी तरीके से इस एटम की तरफ जा रहा है, तो ए पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और बी पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और मैंने आपको होमोलेसिस में क्या बताया था कि अगर इलेक्ट्रॉन होमोलेटिकली टूट रहा था आपको फिश हुक एरो लगाना है, तो ये एरो लगाकर आपको बताना है कि बॉन्ड किस तरीके से टूटेगा। और बॉन्ड कैसे टूटता है, दोनों एटम्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को चेक करना रहेगा, जो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो इलेक्ट्रॉन ले जाएगा। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर आपको मुझे बताना है कि कौन कौन सा यहाँ पर आप लोगों को फिजन होता हुआ दिखाई देगा। भाई कौन कौन से एग्जाम्पल है, C H three S C H three, okay. दूसरा आपका बॉन्ड टूटना है आपको C H three C N, शाबाश। <clears throat> तीसरा आपको बॉन्ड तोड़ना है C H three C U. चौथा बॉन्ड मैं आपको मन से दूंगा, अरे चक देनी मार देनी खींच के तमाचा, ही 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 हंस देले, ही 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 हंस देले, रिंकिया के पापा। चलो करो, हम लोग जानते हैं कार्बन सल्फर और कार्बन में सल्फर इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो या तो बॉन्ड यहां से तोड़ो या तो यहां से तोड़ो। कहां से तोड़ना चाहते हो? कोई सा भी एक बॉन्ड टूटेगा, दोनों नहीं टूटेंगे, कोई सा भी एक टूटेगा। ये तोड़े इन दोनों के बीच का, तो भैया ये सल्फर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये बॉन्ड को तोड़ लेगा, तो यहां पर कार्बन को बना देगा पॉजिटिव और खुद क्या करेगा, सल्फर क्या है, ऑक्सीजन का भाई है भाई। Oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium, ये सब एक फैमिली को बिलोंग कर, ये सब एक फैमिली को बिलोंग करते हैं। तो जैसे ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में तुमको छह इलेक्ट्रॉन दिखते हैं, वैसे सल्फर के आउटर मोस्ट शेल में भी छह इलेक्ट्रॉन दिखेंगे। छह में से एक इलेक्ट्रॉन ने इसके साथ बॉन्डिंग कर ली और एक इलेक्ट्रॉन ने इसके साथ बॉन्डिंग कर ली। अब इसने बॉन्डिंग तोड़ ली तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन पेयर आ गया नेगेटिव चार्ज, और ये सी एच थ्री से कनेक्टेड है। तो ये तुम्हारा होमोलेसिस हुआ कि हेट्रोलेसिस? हेट्रोलेसिस, वेरी गुड। ये तुम्हारा हेट्रोलाइसिस हो गया। करते आ गया हेट्रोलाइसिस। चलो यहाँ पर मुझे बताओ क्या होगा। हम लोग जानते हैं नाइट्रोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव। यहाँ पे होगा क्या, देखो यहाँ पर ऐसा होगा C H three C triple bond N. आप लोग जानते हो नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन पेयर खींच लेगा, तो यहाँ पर कार्बन पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और ये बन जाएगा नाइट्रोजन नेगेटिव चार्ज के साथ में, तो ये एनायन बन गया। और कार्बन को इलेक्ट्रॉन की जरूरत है तो ये कार्बन इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, तो ये किसका नुकसान कर देगा, अपने साथी कार्बन का। तो ये बन जाएगा सी एच थ्री पॉजिटिव और ये बन जाएगा तुम्हारा सी एन नेगेटिव। यहाँ पर क्या हुआ, होमोलेसिस की हेट्रोलेसिस, हेट्रोलेसिस। तो देखो बेटा ये करते आना चाहिए, हाँ ये रूल याद रखना। दो एटम, एक ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एक कम, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, तो वो इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, इससे इस पे पॉजिटिव आ जाएगा। अब ये जो पॉजिटिव वाला जिससे जुड़ा है ये उससे इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल बन गया ना, ये इलेक्ट्रोफाइल बन गया, इसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अब ये इससे तो ले नहीं सकता क्योंकि ये तो गुंडा है, तो ये इससे लेगा जो इसके जैसा है, ठीक है। चलो इधर देखो, अब भैया यहाँ तो क्लियर है, कॉपर एक मेटल है और मेटल हमेशा इलेक्ट्रॉन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनर होते हैं, ये हमेशा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, तो यहाँ पर कार्बन को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया जाएगा और कॉपर बन जाएगा पॉजिटिव। यहाँ पर भी हेट्रोलेसिस हुआ, यहां पर यहां पर नो डाउट होमोलेसिस होगा, ये फ्री रेडिकल बन के दोनों क्लोरीन अलग हो जाएंगे। यहां पर भी हेट्रोलेसिस नहीं होमोलेसिस होगा, क्योंकि दोनों का ऑक्सीजन सेम है। तो यहां पर आप लोगों को ये ऑक्सीजन इस तरीके से फ्री रेडिकल के फॉर्म में मिलेंगे, these are free radical.
और ये कैटायन है, ये एनायन है, ये कैटायन, ये एनायन, ये कैटायन, ये एनायन, ठीक है। तो बस यार इस तरीके से आपको चीजें करनी रहती है। तो गाइज आज का लेक्चर अपन यहीं रोकते हैं। मैंने आपको न्यूक्लियोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल बेहतरीन तरीके से डिटेल में समझाया है, आपको आइडेंटिफाई करना सिखाया है, आपको कुछ ऐसे रूल्स सिखाए हैं जो organic chemistry की किताब में नहीं मिलेंगे, लेकिन आप लोगों को ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आज के लेक्चर को रोकते हैं। अब इसके आगे हम लोग बॉन्ड मूवमेंट सीखेंगे। जैसे अभी आपको मैंने सिखाया ना ये, ये वाला, ये जैसा इसमें ट्रिपल बॉन्ड है तो ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींच लेता है, पाई बॉन्ड अपनी ओर खींच लेता है। तो ये कैसे होगा ये अपन सीखना स्टार्ट करेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो। इसको नोट कर लो, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखो। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and have a great day प्यारे बच्चों।